इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे irodov का problem number one point seven three. Question में बोला गया है, in the arrangement shown in figure one point one six the bodies have masses M naught, M one, M two. तो यहाँ पर तीन ब्लॉक है हमारे पास में, एम not, M one और एम टू, तीन मासेस हैं। The friction is absent, यहाँ पर फ्रिक्शन रिएक्शन कुछ भी नहीं है, no no friction. The masses of the pulleys and the threads are negligible, ideal condition दे रखी है। Find the acceleration of the body M one, हमें इसका एम वन मास का एक्सेलरेशन निकालना है, ठीक है, एम वन मास का एक्सेलरेशन निकालना है। तो अगर हम लोग एक चीज ऐसा कंसिडर करें कि हम लोग बोले कि ये जो एम not मास है सबका एक्सेलरेशन हम लोग लिख दें, इसका अगर ए not acceleration है ना, एम वन का हम लोगों ने मान लिया एक्सेलरेशन is a one और एम टू का एक्सेलरेशन is a to. हम लोग एक ऐसा रिलेशन फाइंड आउट करना चाह रहे हैं ताकि ये A naught, A one, A two ये तीनों आपस में रिलेट हो जाए। क्या हम लोग ऐसा कुछ रिलेशन निकाल सकते हैं? तो हमें रिलेशन बिटवीन एक्सेलरेशन निकालना है सपोज, है ना, रिलेशन बिटवीन एक्सेलरेशंस, ये जो तीन एक्सेलरेशन हमने लिखा है। तो अगर सपोज एक मैं फिक्स्ड पुली लूं, मैं एक, एक दूसरा केस लेता हूं, चीजों को समझो। एक अगर मैं फिक्स्ड पुली लेता हूं इस तरह से, एक फिक्स्ड पुली लेता हूं और इधर मैंने दो ब्लॉक टांग दिए, है ना, एक एम वन एम टू कुछ भी मासेस है। अब अगर मैं बोलूं कि इसका एक्सेलरेशन ए ऊपर की तरफ है, तो तुम्हें अगर सारे कंडीशन आइडियल कंडीशन दी हुई है तो तुम्हें ये समझ में आएगा कि इसका एक्सेलरेशन ए नीचे की तरफ होगा, अदरवाइज जो स्ट्रिंग है या तो टाउट नहीं रहेगी या टूट जाएगी। अगर ये एक्सेलरेशन, ये दोनों एक्सेलरेशन अगर बराबर नहीं हुए तो या तो ये जो ये जो स्ट्रिंग है, है ना, ये तो स्ट्रिंग है, ये या तो टूट जाएगी, दो ही केस हो सकते हैं, या तो टूट जाएगी या तो फिर लूज हो गया, है ना। और बाकी अगर टाउट कंडीशन में है that means in दोनों का एक्सेलरेशन बराबर होना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, अब इसी चीज को मैं एक चलता फिरता पुल्ली बना दूं, है ना, एक ऐसा पुल्ली जो कि एक्सेलरे एक्सेलरेटिंग पुल्ली है, है ना, कुछ इसके पास कुछ एक्सेलरेशन है, सपोज कुछ एक्सेलरेशन है ए not, A not है सपोज। अब क्या कंडीशन होगी? अब ये कंडीशन होगी कि इस पुल्ली के रेस्पेक्ट में, इस पुल्ली की relative, relative to this pulley, relative to this pulley, इन दोनों का एक्सेलरेशन बराबर होगा। रिलेटिव टू this pulley मतलब पुल्ली के रिलेटिव इन दोनों का जो एक्सेलरेशन होगा वो बराबर होगा, है ना। पुल्ली के रिलेटिव मतलब क्या, पुल्ली रुक गया तो हमारे रेस्पेक्ट में पुल्ली रुक गया, है ना। अगर हम लोग पुल्ली में बैठ गए, पुल्ली में बैठ गए तो हमें इन दोनों का एक्सेलरेशन बराबर दिखेगा। तो पुल्ली के रिलेटिव रिलेटिव इन दोनों मासेस का एक्सेलरेशन बराबर होगा। और यही कॉन्सेप्ट हम लोग सेम कॉन्सेप्ट यहां पर यूटिलाइज करके एक्सेलरेशन में रिलेशन खोजने जा रहे हैं, है ना। तो देखो, अगर हम लोग ए नॉट इस मास एम not मास का एक्सेलरेशन बोला तो हम बोलेंगे कि पुल्ली का एक्सेलरेशन है ए नॉट, इस तरफ, है ना। अब अगर हम लोग एक्सेलरेशन लिखना चाहें एम वन मास का एक्सेलरेशन पुल्ली के रिलेटिव, तो हमें जो एक्सेलरेशन है वो उल्टा करके जोड़ना पड़ेगा, है ना। तो पुल्ली के रिलेटिव हम लोग बोल रहे हैं कि एम वन का एक्सेलरेशन क्या होगा, पुल्ली के रिलेटिव एम वन जो मास है उसका एक्सेलरेशन क्या होगा। तो हम लोग बोल सकते हैं कि A naught minus A one, मैं ऊपर की डायरेक्शन में लिख रहा हूं, है ना, मैं ऊपर की डायरेक्शन में एक्सेलरेशन लिख रहा हूं, तो ए ए वन तो इसका नीचे की डायरेक्शन में है, ए नॉट ऊपर की डायरेक्शन में पुल्ली का जो एक्सेलरेशन उल्टा करके हमने उसमें जोड़ा, तो A naught minus A one ऊपर की तरफ है, ठीक है, पुल्ली के रिलेटिव, उतने ही एक्सेलरेशन एम टू का नीचे की तरफ होना चाहिए पुल्ली के रेस्पेक्ट में। तो एम टू का एक्सेलरेशन नीचे की तरफ पुल्ली के रेस्पेक्ट में कितना हो जाएगा, A two minus A naught. A naught को हमने उल्टा करके जोड़ दिया, उसके रिलेटिव फाइंड आउट करना है। तो एक ऊपर और दूसरा नीचे, हमने क्या किया था, पुल्ली है, एक मास इधर है, एक मास इधर है, एक एक्सेलरेशन ऊपर है तो दूसरे का इस नीचे है, इसलिए मैंने यहाँ पर उल्टा करके इसको लिखा है A naught minus A one, ठीक है, ये ऊपर की तरफ लिखा है मैंने A naught minus A one और नीचे की तरफ इसका लिखा है A two minus A naught pulley के रेस्पेक्ट में। अब पुल्ली के रेस्पेक्ट में ये दोनों एक्सेलरेशन बराबर होने चाहिए, तो इन दोनों को हमने यहाँ से इक्वेट कर दिया, ठीक है। तो यहाँ से एक रिलेशन हमें निकल के आ गया, ए नॉट की वैल्यू जो आ गई, ए नॉट की वैल्यू आ गई A one plus A two by two. तो एक अच्छा खासा हमारे पास में relation A naught A one A two के बीच में आ गया, ठीक है, ओके। अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं टेंशन, कितने कितने टेंशन लग रहे हैं, चलो वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो टेंशन है that is, अगर सपोज मैं यहाँ से शुरू करता हूँ, यहाँ का टेंशन मैं अगर ले लेता हूँ टी, ठीक है, यहाँ का टेंशन ले लेता हूँ टी, तो हमें ये समझ में आ रहा है कि पुल्ली मासलेस है, तो यहाँ का टेंशन हो जाएगा टू टी और यहाँ पर भी जो टेंशन हो जाएगा वो टू टी हो जाएगा, ठीक है। अब एम not जो मास है उसके लिए लिख लेते हैं इक्वेशन, तो टू टी उसमें नेट फोर्स है and that is equal to M naught into A A naught, A naught को हम लोग यहाँ पर सीधा सीधा A one plus A two by two लिख सकते हैं। तो ये मेरे पास में एक इक्वेशन आ गया, two T equals to net mass force into acceleration, ठीक है। अच्छा एम वन के लिए लिख दें तो एम वन में जो नीचे की तरफ फोर्स लग रहा है that was that is M two G M one G M one G minus T ऊपर की तरफ लग रहा है and that is equal to mass into acceleration. ये हो गया एम वन ब्लॉक के लिए, ठीक है। उसी तरह से एम टू के लिए भी सेम उसी तरह से हो जाएगा, M two G minus T that is equal to M two into A two, ठीक है। ये मेरे पास में थर्ड इक्वेशन हो गया। अब यहां से हमें क्या पूछा गया है, हमें पूछा गया है find the acceleration of the body M one, M one that means हमें ए वन निकालना है, ए वन निकालना है, इतने सारे इक्वेशन। तो तीन इक्वेशन है और हमारे पास में तीन वेरिएबल्स हैं। वेरिएबल्स कौन कौन से हैं हमारे पास में, जो वेरिएबल्स हैं वो कौन कौन से हैं, एक तो टी है, ए वन है और ए टू है, तीन ही वेरिएबल है, तीनों तीन वेरिएबल है हमारे पास में, तीन इक्वेशन है, बाकी सब नोन है हमारे पास में, है ना। तो बाकी सब as a constant, M one constant है, जी कांस्टेंट है, एम टू कांस्टेंट है, एम not constant है, बाकी तीन वेरिएबल्स हैं। तो इन वेरिएबल्स के टर्म्स में हम लोग इसको निकाल सकते हैं, क्या निकाल सकते हैं, वो तुम्हारे लिए एक्सरसाइज है। मैं तो इसको डायरेक्ट करूंगा, देखोगे कैसे, मैं एक चुटकी बजाते के साथ इसका सॉल्यूशन निकाल दूंगा।
ये देखो आ गया, ये देखो सॉल्व होके आ गया, ठीक है। तो मेरे लिए इतना आसान है क्योंकि मैंने इसको छाप दिया। अब तुमको ये सॉल्व करना पड़ेगा, ये अच्छे अच्छे तरीके से इसको एलिमिनेट करते रहो। सबसे पहले क्या कर लो, ये जो टी इसमें से ना टी निकाल दो, टी निकाल के तो टी निकाल के इसमें भी पुट कर दो, इसमें भी पुट कर दो, और फिर दोनों से ए टू को एलिमिनेट कर दो, बच जाएगा तुम्हारे पास में ए वन। तो खैर वो तुम अच्छे से खेल कूद कर सकते हो और इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। होप तुम लोगों को जो कॉन्सेप्ट मैं बताना चाह रहा था वो कॉन्सेप्ट अच्छे तरीके से क्लियर हुआ होगा, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। ये सब तो सॉल्व करते रह, करते रहोगे, ये सब इजीली सॉल्व हो जाएंगे, ये सब तुम्हारे लिए एक्सरसाइज है। तो होप तुम लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। फिर भी कुछ डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन में लिखना, या फिर हमारे टेलीग्राम ग्रुप में भी क्वेश्चन पूछ सकते हो। और वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करने में कोई भी कमी मत करना, दबा के लाइक करना, है ना। और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर लो, परिवारजनों जो भी तुम्हारे शुभचिंतक हैं उनके साथ शेयर करके इसको लाइक वाइक करवा दो और चैनल को सब्सक्राइब भी करा लो। और चलो इसी नोट पे हम लोग इस वीडियो को एंड करते हैं। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में एक नए क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए thank you so much.